नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, साल 2023 का दी एंड हो चुका है और एक नए साल 2024 की शुरुआत हुई है और नए साल में हर किसी की एक प्लानिंग होती है कि इस नए साल में मुझे कुछ नया करना है या फिर उसे एक लंबे समय तक के लिए पूरे साल की प्लानिंग लेकर के चलते हैं कि इस साल में मैं इतने इतने काम करूँगा और मुझे इतने समय में इतना सक्सेस मिलना चाहिए। तो उसी कड़ी में आज के इस वीडियो के अंदर हम अगर आप नए साल में इन्वेस्टमेंट की प्लान कर रहे हैं तो उसके ऊपर पाँच ऐसे फॉर्मूले पर डिस्कस करने वाले हैं कि अगर आप इन पाँच फार्मूलों की मदद से अपने इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना चाहते हैं तो काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी। तो दोस्तों, जब भी हम अपने इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग करते हैं या अभी नया साल शुरुआत हुआ है 2024 की और उस बीच में अगर हम इन्वेस्टमेंट के लेकर के अगर इन्वेस्टमेंट को अपनी प्लानिंग कर रहे हैं तो वहाँ पर हमें दो चीज़ों का खास तौर पे ध्यान रखना होगा, एक समय और एक इन्वेस्टमेंट के ऊपर मिलने वाला रिटर्न्स कितना होगा। क्योंकि जितने समय के लिए आप अपना इन्वेस्टमेंट करेंगे लंबे समय के लिए, उतना ही ज़्यादा आपको अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे। अगर आप short term के हिसाब से प्लानिंग करेंगे तो आपको उतना ही छोटा अमाउंट रिटर्न्स मिलेगा। लेकिन अगर आप लंबे समय के लिए अपना इन्वेस्टमेंट प्लान कर रहे हैं, एक आपका गोल सेट है कि मुझे इतने समय में इतने इन्वेस्टमेंट के ऊपर इतना रिटर्न्स या इतना पैसा इकट्ठा करना है, तो ये पूरी प्लानिंग के अकॉर्डिंग अगर आप अपने प्लानिंग को लेकर के चल रहे हैं 2024 के अंदर, तो आज इस वीडियो के अंदर जो आपको पाँच फॉर्मूले देखने को मिलने वाले हैं, अगर आप उन्हें अपने लाइफ में अप्लाई करते हैं और उस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग अगर आप अपने फाइनेंशियली प्लानिंग करते हैं तो आपको सफलता जरूर मिलेगी। तो दोस्तों, पूरा वीडियो देखने से पहले अगर आप अभी चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन की बटन दबा दें ताकि नेक्स्ट वीडियो जो इस चैनल पर अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास में आए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम फार्मूला नंबर एक देखते हैं, पचास बीस तीस। ये नियम उतना ही स्पष्ट है जितना इसके नंबर से आपको आपने देख लिया होगा। आपको अपनी रकम को तीन हिस्सों में बांटना होगा। एक तो टैक्स के बाद जो भी आपकी सैलरी है उसका 50% आपको आपके घरेलू खर्च के लिए रखना होगा और 20% उसमें से थोड़े समय में जो भी आपकी ज़रूरत पड़ती है बीच-बीच में, उसके लिए आपको पहले से रखना होगा हटा करके, और जो 30% के आपके सैलरी का पार्ट बच रहा है आपको उसे इन्वेस्ट करना होगा आपके ज़रूरत की प्लानिंग के अकॉर्डिंग कि मुझे उसे कहाँ इन्वेस्ट करना है। ये फॉर्मूला बेसिक फॉर्मूला है। सबसे पहले जब भी आप फाइनेंशियल प्लानिंग करने की प्लानिंग कर रहे हो तो इसी फॉर्मूले से आपको स्टार्ट करना होगा, क्योंकि अगर आप पहले फॉर्मूले को मेंटेन करके चलेंगे तो आप जिस भी प्लान को लेकर के जिस समय तक के लिए चल रहे हैं, जब भी आप सफलतापूर्वक उस लक्ष्य को हासिल कर पाएँगे। अगर आप इसमें कुछ भी मिसबैलेंस करके इन्वेस्टमेंट करते हैं तो बीच में हो सकता है कि कभी आपको ऐसे फाइनेंशियली क्राइसिस झेलने पड़े कि आपकी जो प्लानिंग होगी इन्वेस्टमेंट की उसे आपको बीच में ही रोकना पड़ जाए। दोस्तों सेकंड फॉर्मूला है फिफ्टीन फिफ्टीन फिफ्टीन, पंद्रह पंद्रह पंद्रह। दोस्तों नंबर से ही आप ये समझ सकते हैं कि पंद्रह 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 का क्या फॉर्मूला हो सकता है। जो भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के हिसाब से व्यक्ति प्लान कर रहा है तो उसमें आपको पंद्रह हजार रुपये का महीने का इन्वेस्टमेंट पंद्रह साल के लिए और ऐसी जगह इन्वेस्ट करना होगा जिसका रिटर्न पंद्रह परसेंट हो। अब आपको ये देखना है कि पंद्रह परसेंट रिटर्न्स आप कहाँ इन्वेस्ट करेंगे तो आपको मिलेगा। तो इसके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा equity investment. अगर आप इक्विटी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं पंद्रह परसेंट के रिटर्न के हिसाब से फंड को चूज करके, तो आप इस फॉर्मूले को अपने फाइनेंशियल प्लानिंग के अंदर ऐड करके चलें कि पंद्रह हजार रुपये का पंद्रह साल के लिए पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स के हिसाब से मैं अगर इन्वेस्ट करता हूं तो उसका कैलकुलेशन आज के समय में, आज के दिन ही आप लगा सकते हैं कि आफ्टर फिफ्टीन इयर्स बाद आपको अप्रॉक्स कितना रिटर्न्स मिल सकता है। इसके अलावा अगर आप शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो शेयर मार्केट में एक्चुअली उतार चढ़ाव इतने ज़्यादा तेजी के साथ होते हैं कि वहां पर आप एक्चुअल फिगर को लेकर के चलने में असमर्थ रहेंगे। तो आप इक्विटी में इन्वेस्टमेंट के लिए सही ऑप्शन होगा, आप उसमें ये प्लानिंग फॉर्मूले का कर सकते हैं। फॉर्मूला नंबर 72। दोस्तों फॉर्मूला नंबर 72 ये सिर्फ आपको ये बताता है कि अगर आपके पैसे को दोगुना करना है तो वो किस तरीके से आप उसे कर सकते हैं, क्योंकि कई बार होता है जब भी हम इन्वेस्टमेंट करते हैं और हमारा जो कैलकुलेशन हम निकालते हैं तो उसके अंदर हम कंफ्यूज हो जाते हैं किस तरीके से मुझे अपने कैलकुलेशन को निकालना है।
तो अगर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर किसी भी एसआईपी में भी अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और 15 परसेंट के रिटर्न्स के हिसाब से मिल रहा है आपको रिटर्न्स, तो उसे आप डबल करना चाहते हैं तो आप उसे बहत्तर को 15 से अगर भाग देंगे तो वहाँ पर 4.8 साल के बीच में आपको ये बता देगा कि आपका इतना पैसा रिटर्न्स हो रहा है। तो ये एक्चुअली 72 का नियम जो है वो सिर्फ आपको आपके पैसे को डबल करने का फॉर्मूला बताता है। दोस्तों फॉर्मूला नंबर 114 का जो नियम है ये भी आपके पैसे को तीन गुना रिटर्न्स के हिसाब से हिसाब देता है, क्योंकि अगर आप अपने पैसे को इन्वेस्ट कर रहे हैं और उसका कैलकुलेशन लगाना चाहते हैं कि मुझे अगर कितने समय में कितने परसेंट का रिटर्न्स मिलेगा तो मेरा पैसा कितना ज़्यादा डबल या तिबल होगा, तो उस फॉर्मूले के लिए आपको ये, उस कैलकुलेशन के लिए ये फॉर्मूला आपको मदद करेगा। तो 114 को आप जो भी आपको संभावित ब्याज दर मिल रही है आपको उससे भाग दे करके निकालना होगा। जैसे कि आपने कहीं पे भी अपना इन्वेस्टमेंट किया और 15 परसेंट के रिटर्न्स के हिसाब से अगर आपको रिटर्न्स मिल रहा है तो 114 को 15 से आप भाग देंगे तो वहाँ पर आपका जो एक्चुअल कैलकुलेशन निकल के आएगा कि सेवन ईयर पॉइंट सिक्स के बीच, मंथ के बीच में आपका पैसा तीन गुना हो जाएगा। दोस्तों हंड्रेड माइनस उम्र, तो ये फॉर्मूला सबसे ज़्यादा उपयोगी है, क्योंकि अगर किसी भी एज में आप अपने फाइनेंशियल प्लानिंग को कर रहे हैं और अच्छे रिटर्न्स लेने की उम्मीद रख रहे हैं तो आपको इस फॉर्मूले के ऊपर जरूर काम करना चाहिए। यह फॉर्मूला आपको ये बताता है कि आपकी एज अगर जो भी है एक्स वाई जेड है, हंड्रेड में से आप उसे माइनस करें, जो परसेंटेज आपका आता है उसके उतने परसेंट के हिसाब से आप रिस्क लेकर के अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। यानी कि अगर किसी की एज 50 साल की है तो अगर वो माइनस करेगा 100 में तो 50-50 आएगा। यानी कि 50 साल की उम्र में भी आप शेयर मार्केट्स में या फिर आपने जो भी फाइनेंशियल प्लानिंग कर रहे हैं तो उसमें कम से कम 50% का तो आप रिस्क ले सकते हैं। 50% आपका पैसा आप ऐसी जगह इन्वेस्ट करें जो नॉन रिस्की हो, जहाँ पर आपको गारंटेड रिटर्न्स मिल रहे हो, और 50% के ऊपर आप ऐसी जगह इन्वेस्ट करें जहाँ पर आपके रिटर्न्स फिक्स ना हो, लेकिन वहाँ पर आपको कुछ ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स मिलने की उम्मीद हो। जैसे कि आप एसआईपी या फिर ऐसे म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं जहाँ पर हाई रिस्क की जो फंड होते हैं, 100% equity investment के जो फंड होते हैं, तो वहाँ पर आप इस फॉर्मूले को लगा करके आप अपने जोखिम को कम कर सकते हैं, या फिर उस जोखिम को किस तरीके से आप डाइवर्सिफाइड इन्वेस्टमेंट करें कि आपका कितना अभी डेप्थ में इन्वेस्ट करना है, कितना आपको इक्विटी में करना है, कितने में आप लो रिस्क में खेल सकते हैं, कितने में आप हाई रिस्क में खेल सकते हैं, ये कैलकुलेशन आप इस फॉर्मूले से आप निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, अभी इस वीडियो के अंदर जो पांच फॉर्मूले बताए गए हैं, अगर आप फाइनेंशियल प्लानिंग कर रहे हैं 2024 की, तो इस फॉर्मूले को ध्यान में रख करके और उस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग ही अपना इन्वेस्टमेंट करें, जिसमें आपको फाइनेंशियल प्लानिंग करने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। बाकी दोस्तों, अभी आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में आप इसे शेयर करें, ताकि उन्हें भी इसके बारे में जानकारी मिल सके। धन्यवाद।